नमस्कारा प्लाइट सिटीज देख रहे हैं मैं हूँ गरिमा भारती केंद्रे मंत्री और कद्दावर नेता रामविलास पास्वान अब हमारे बीच नहीं रहे आठ अक्टूबर की शाम को दिल्ली के फोर्टस स्कॉर्ट अस्पताल में उनका निधन हो गया लंबे समय से बिमार चल रहे थे हाल ही में उनकी हार्ट सर्जरी हुई उनके बेटे चिराग पास्वान ने इस बात की जानकारी ट्वीट करके दी कि रामविलास पास्वान अब हम सब के बीच नहीं रहे हैं कल उनका पार्थिव शरीर पटना लाया गया सचिवाले में भी रखा गया लोग जन्शक्ती पार्टी के कारियाले में भी लोग उनके अंतिम दर्शन के लिए पहुँचे आज उनके आवास पर उनका पार्थिव शरी रखा गया है और कुछी देर बाद उनका अंतिम संसकार भी किया जाएगा उनके जितने भी समर्थक है उनका ताता लगा हुआ है घर के बाहर रामविलास पासवान को अंतिम बार देखने के लिए लेकिन रामविलास पासवान के जितने भी करीबी है खास कर उनके ससुराल वाले चिराग पासवान के ननिहाल के लोग भी रामविलास पासवान के अंत कि रामविलास पासवान ने 1960 में राजकुमारी देवी से शादी की थी और दूसरी शादी रीना पासवान से 1983 में की थी रीना पासवान पंजाब के अमरित्सर की रहने वाली थी उनसे रामविलास पासवान ने दूसरी शादी की थी उनके घरवाले अपने दामाद के अंतिम दर्शन के लिए आये हुए हैं हमारे सहयोगी केकेजह वहाँ पर मौझूद है आप उनसे जानिए कि कौन-कौन उनसे मुलकात करने के लिए पहुचे हैं पंजाब से ये लोग आया हैं ये लोग अक्सर दिली में भी दिली के आवास के आया करते थे अभी अंतिन दर्शन के आपने तस्वीरों में देखा रामविलास पासवान के ससुराल के लोग पहुचे हैं रामविलास पासवान के अंतिन दर्शन के लिए काफी लोग प्रिया नेता हैं रामविलास पासवान किसी पहचान के मोहताज नहीं है बिहार के साथ पूरे देश में उनकी ख्याती हैं दलितों के नेता रहे हैं दलितों के साथ साथ जितने भी पिछडे हैं गरीब हैं लाचार हैं उनके नेता माने जाते हैं रामविलास अब हमारे बीच नहीं है कुछी देर में उनका अंतिम संसकार होना है तमाम अपडेट्स हम आप तक पहुचाते रहेंगे आप हमारे चैनल लाइफ सिटीज के साथ बने रहें अगर आप ये विडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर ले चैनल को और फ